Hello दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल Career Tech funda में। मैं खुशबू और आज के इस वीडियो में आपको थंबनेल से पता चल ही गया होगा कि हम किस टॉपिक पर बात करने वाले हैं। हम बात करने वाले हैं HOSTEL कैसे मिलता है। CITS exam होने के बाद जब आपको कॉलेज अलॉट होता है देन वहाँ पर आपको HOSTEL मिलने का क्या प्रोसीजर है, वहाँ पर HOSTEL के लिए आपको कोटा लगता है कि नहीं लगता है, गर्ल्स HOSTEL कैसे मिलता है, इन सारे टॉपिक्स पर हम डिस्कस करने वाले हैं आज के इस वीडियो में। उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर से कर लीजिए, ऐसे ही cits से जुड़ी सारी इन्फॉर्मेशन पाने के लिए। ठीक है, तो यहाँ पर हम आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। आ, आ, जो है सबसे पहले तो क्या होगा कि आपको एग्ज़ाम देना होगा cits का, ठीक है, एंट्रेंस एग्ज़ाम देना होगा। उससे भी पहले आपको फॉर्म फिल करना होगा। अगर हम फॉर्म की बात करें तो फॉर्म आपका इस मई के लास्ट या जून के फर्स्ट वीक तक आपके आने की पूरी संभावना है, क्योंकि हम पिछले अगर सेशन की बात करें तो 6 जून को पिछली बार फॉर्म आ चुका था। तो इस जो हज़ार दो हज़ार बाईस और तेईस का जो सेशन है उस उसकी एंडिंग जो है पंद्रह, पंद्रह मई को वो सेशन ख़त्म हो रहा है। देन उसके बाद ही क्या हो, होगा, आपका फॉर्म आ जाएगा तुरंत। ठीक है, देन उसके बाद फॉर्म आने के बाद आपको 20 से 25 दिन फॉर्म फिलअप होगा। देन उसके बाद पंद्रह, पच्चीस, बीस से बीस से 25 दिन जो है आपको एग्ज़ाम में टाइम मिल जाएगा। ठीक है, एग्ज़ाम होने के बाद क्या होगा, रिज़ल्ट आएगा आपका। देन उसके बाद आपकी 3 राउंड की काउंसलिंग होगी। ठीक है, 3 राउंड काउंसलिंग होगी। काउंसलिंग होने के बाद क्या होगा कि काउंसलिंग होने के बाद आपको कॉलेज अलॉट हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पर काउंसलिंग के बाद आपको कॉलेज अलॉट हो जाएगा। देन कॉलेज अलॉट होने के बाद वहाँ पर आपको फाइनल एडमिशन के लिए बुलाया जाएगा। कॉलेज अलॉट होने के बाद क्या होगा, फाइनल एडमिशन के लिए वहाँ पर बुलाया जाएगा। उसी समय आपको HOSTEL भी मिल जाएगा। अगर हम HOSTEL की बात करें तो लगभग सीट के अकॉर्डिंग सभी स्टूडेंट्स को HOSTEL मिल जाता है। ठीक है, यहाँ पर क्राइटेरिया सिर्फ क्या लगता है, डिस्टेंस वाला क्राइटेरिया लगता है कि जिन भी स्टूडेंट की, जिन जो भी स्टूडेंट जो है 200 से 250 किलोमीटर के अंदर हैं, ठीक है, जो जिन भी स्टूडेंट्स का 200 से 250 किलोमीटर के अंदर घर है, उन स्टूडेंट्स को पहले HOSTEL नहीं मिलेगा, पहले बाहर वाले स्टूडेंट्स को HOSTEL मिल जाएगा। देन उसके बाद अगर सीट रह जाती है तो जो है पास वाले स्टूडेंट्स को HOSTEL मिल जाएगा। अगर Hostel Fee की हम बात करें तो यहाँ पर Hostel Fees आपकी 1200 से 1300 रुपये पर ईयर जो है ईयरली आपका फ़ीस लग जाता है।
ठीक है, बहुत ही कम फीस में आप वहाँ पर रह सकते हैं। और रही बात मेस की, तो यहाँ पर मेस जो है, मेस का खर्च आपको खुद से उठाना पड़ता है। ठीक है, मेस का अलग से वहाँ पर चार्ज लगता है और मेस जो है अलग-अलग लोगों के हाथों में टेंडर होता है, तो खाने के अकॉर्डिंग जो है यहाँ पर मेस चार्ज आपको देना होता है। ठीक है, और मेस चार्ज लगभग आपका पड़ जाता है अट्ठारह सौ से बाईस सौ रुपये। ठीक है, अठारह सौ से बाईस सौ रुपये यहाँ पर मेस चार्ज लग जाता है। अगर हम HOSTEL को, गर्ल्स को HOSTEL मिलने की बात करें तो गर्ल्स को लगभग कोई दिक्कत नहीं होती है, सभी गर्ल्स को यहाँ पर HOSTEL कॉलेजेस में मिल जाता है। और ये जो डिस्टेंस वाला क्राइटेरिया हमने बताया, डिस्टेंस वाला क्राइटेरिया हर कॉलेजेस के होते हैं। ठीक है, हर स्टेट के जो भी कॉलेजेस हैं वहाँ पर ये डिस्टेंस क्राइटेरिया लगाया जाता है कि जो पहले पास के स्टूडेंट्स हैं उनको HOSTEL नहीं दिया जाएगा, पहले जो बाहर वाले स्टूडेंट्स हैं उनको HOSTEL मिलेगा, देन उसके बाद ही पास वाले स्टूडेंट्स को HOSTEL मिलेगा। यहाँ पर रैंक में भी जो है, रैंक के अकॉर्डिंग भी होता है, जिन बच्चों का नंबर ज़्यादा है और वो दूर के हैं तो उनको जो है HOSTEL पहले मिल जाता है। ठीक है, आज की वीडियो में बस इतना ही। आई होप आपको इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई इन्फॉर्मेशन के साथ, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।